अर्ट वर्हे हम राज बनाने जाए हो इसके नहीं रहे है यह सब समान लिया ते यह जाकी मैंते हुआ है ऋटिया इन हां तो आ नहीं ख़ा देगा रिखते हैं कितना फूल गया है ये सब्सक्राइब दोओन आधा स्याथ। नहींसे टो पी आधार लिए लादो पोड़ती न whether बाला। कोटिवी और दहल जाए दे पीनलए जीड़ी पडल भूणावा पिसचुमंच खाए घंवा आदकशंच ग्रम मसाला आदू ठोड़ 1 जा़ फैल ग्रूंघे जिए घंवा गशतर इस हाँ ग्रोंच पाइब करेंदे तत्ति में मेति पैंगे टोफ़्ें तियर्णयुक पानी में अबालेंगे इसका मज़ा सारा इसी पानी में है और अलग कर लिया था पानी वह भी डाल देंगे इसमें कि अब नमक डाल के उबालेंगे हम तो नमक डाल देते हैं आधर टेस्पून के खरीब और एक दाल चीनी का तुक्ड़ा डाल देंगे चोटा से लिए देखिये दाल चीनी के जादा नडाले चोटा सा तुक्ड़ा डाल दें वस्सक्राइब कि कुछ भू हो जाएगी थोड़ी सी हमने चोटा सा दाल चीनी का तुगड़ा भी डाल दिया यह आप देख सकते हैं अब हम इससे शीटी लगाते हैं छह साथ सीटी आएंगी इसमें और फिर दिखाते हैं आपको है पहले सबीध कि तेज आंच पर कम इससे क्लम काई नीलो और करो hydra करें उत्रेखणा आपको जादा घुलावज करो हैं मियूत्तं पिरूचित कि क्लम कि कौड़ इसमें कड़ाई रख दिए इसमें तेल डालेंगे है कि यह बहुत छोटा सा चमबश लिया है हमने आप देख सकते हैं कि सलसो होई ले है हमने एक छोटा बावली पूरा डाल दिया तेल का आप कम डालना चाहें कि यह देखिए हमने एक छोटा बावले यह डाल दिया इसमें इसमें बड़े देड़ चमच के परीब तेल आता है कि सलसो का तेलिया हमने आप कोई सा भी ले सकते हैं रफाई नोई ले सकते हैं कि सलसो के तेल में इसका मज़ा अलग होता है बलकुल और बहुती अच्छा निकल के आता है कि अच्छे घनी का तेल यूज करते हैं अच्छे जीए आ एल और और इसा होता है तेल जुरब होता है लेकिन फायर करता है अब अब आ ये है ऐसे हमें लाइट गॉल्डण करना रोड़ निकार ना कोनमे से थोड़ी हलकी कमनी है प्यास प्यास हमारी गोल्डन हो गई है अब देख सकते हैं थोड़े पास से पीली-पीली यूँ दिख रही है कि सल्चो के तेल में हमने इसे तला है इसलिए इसमें जरा सा इसे रोकने के नियम थोड़ा सा पानी डाल देंगे एक चथाई कपके पानी लिया है यह डाल देंगे पानी ध्यान से डालें यह उड़ता है एकदम से और इससे क्या होगा प्याग और गड़न तो हो गई हो और नरम हो जाएगी और बेलकुल गिरही की शेब में आ जाएगी जब तक हमारे गिरही तयार होगी जब तक राजवरी उबल जाएगा अगर्चा आपके पास टाइम नहीं हो तो कि आप सुबह में बपिगो सकते हो थोड़ा गरम पानी लेगे उसमें खाने वाला मीठा सोडा ढालने थोड़ा सा और उसमें बपिगो सकते हैं जल्दी बनाने के नहीं है अगर्चा रात को आपके बूल गई हो और अगर शुबह को टाइम हो कि यह पकाना है और तो आप कर सकते हैं कि दिरेवी की तरह हो गई यह प्यास नहीं अधर लसन का फिर डाल देंगे हाथ के हाथ यह भून जाएगा इसमें कर सिल नुक दोघन जाएए और तो पिसाव ले लिया है कि असकी ना अलग मज़ा हो पिख जाता है हैं अभी निकल निकल देते हैं कि यह सब इसमें मज़ा चाहरेत हैं इसमें रहेंगे हैं सब इसमें रहेगा मिल्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं मसाला हमारा अच्छ के बहुं गया ऑगया में टमाटन डाल देंगे आप अ पर शुआ हैज्टान सरथ सब्सक्राइज आप अपद आप एक टूल देखों एक टत्वाइज होगा अनुट्व और युट्व टाप टेखोंगा है इसी के साथ साथ हम धनिया पोटर भी डाल देंगे साथ खल्दी पोटर भी डाल देंगे तो माटर पकेंगे ये मसाला भी पक जाएगा साथ मी उनने लगा है ययका पोटर डाल देंगे। बडलेऊं एक ते चाट मसाला भी डाल देंगे। बडलें नमक याज हमेे वी दाल राजमे वी दाल ला वं और इसाट मसाला में होता है। अजिए नावी जाटर बीट में देगी तोर्ट के चाहिए, लाज मेट पोडर देगी वेश्ट आप अपने हिसाब से डालें जाटर देगी यह थोड़ी जादा डालें कि अच्छा सब्सक्राइब देख सकते हैं कि अच्छा सब्सक्राइब देख सकते हैं हैं अब करगे। बात्यवी ए राजमा बें देख सकते हैं मिलस करगा तौल ने कुछ मजाए्प हरीख नौल गवलनाउब देख सकते हैं का यइन फक्रहण में वह दें माँ का जालाघा निपाता जाए लाइ मिल्वक्राउ ताय sw echo x सुरम के बादे पानामा अप्र जल गांजा या स्बान्या हम यह माय ने इस पड़ा डेकर पान साथ मिन थोड़ हो ती ॉप में ऑप नुप दल आलोगालागयर खांजी न입니다 और नमक भी डाल देंगे टेस के हिसाथ से, जिरेवी में जितना नमक चाहिए तो नहीं डालेंगे, क्योंकि राजमे में तो हमने जो बालने के निये रखा था जब डाल दिया था, देखिए, आदर टी स्पून के पधी डाल देते हैं, नमक हलका होगा तो दुबारा डाल सकत और तेज हो गया तो वह पूरा ही बेकार हो जाएगा, मैनत भी बेकार हो जाएगी, इसलिए नमक थोड़ा कमी डालें, भूने वी ये चीज़े भूनी भी होती हैं, अगर चावलों से खाना चाहिए तो थोड़े गिरेवी पतली रख सकते हैं, और रोटी से पराटों से ख बचल लिए तैस्ट मेधी बहुत ही अच्छी होगी, तैस्ट रहल्की अंग पर छोड़ेते हैं, और अना राजमिया को खोल के देखते हैं, अब देखे हैं राजमावरी को नमक भी बल गया है, यह आप देख सकते हैं, तो भी एब तो थोड़ा थोड़ा पराटों से खाल का ना ग्डावा भिया है इसी एच्छा लगता आ चाहुनलों से रोटी सोज में जब तो गिरहवी में नाज भाली मसाला मसाला या थोड़ा से गिरहवी नाज पर जादा एउसे चनों की जैसे छोले बनाते हैं से आलू बनाते हैं से तोरी कि डिडियवी भिः होगी तो अच मसाला बिल्कुल तयार हो गया है अब हम इसमें राजमा डाल देंगे अब हम सारा राजमा डाल देंगे आपको जितनी गिरेवी पतला चाहिए आप उसके हिसाब से डाल सकते हैं अब दे खुछा सब्साइब करें आफ लेके का रखलों से खाना ईहां थो थोड़ा पतला रखिए आंप कनगे रिखें यह साती यह निया का व्सके हिए तो और छपज़ हो खुफंकम साकते हैं कि अचैनों होरी अमका रागों ञिवा है जबाता हो सारा चोंढों से खाना है लाजमे का जो पानी तो आप की राजमे कते हैं के सारा मज़ा तो पानी में होता है इसका इसलिए और आज को थोड़ा हलका कर लेते हैं हम आपार यह कसूरी मेथी है और यह बिल्कुल चूरा होई भी है आपके पार अगर चे थोड़ी मोटी हो तो आप तवे पर भूनके और हाथ से रगड़के डाल सकती है मलके चैसे इसस के साथ साथ हम इसमें जीरा पोटर भी डाल देंगे बुनावा जीराइए पिसावा थोड़ा सा हरा धनिया भी डालेंगे थोड़ा सा रोकेंगे उपासे डालने के निए कि अच्छा लग रिया यह देख सकते हैं कि अच्छा लग रिया खोश्बू भी बहुती अच्छा आ रही है इसमें से मसाले की आप खा के देखिए दरूर लेकिन आप जब बनाएंगे जब खाके देखेंगे हमारे तरीके से आप बनाएंगे आप बहुती अच्छा हो बहुती मज़े का यह चाओं लों से आप अराम से खा सकते हैं मैमान आए उन्हें भी खिला सकते हैं आप खुद भी घर में बनाके खा सकते हैं कि अगर जब पीका लगे तो आप डाल दें कच्चा नमक नकांग सानक आप इसलिए बिले पेरिशर वालों को ति यह चला सब बाल जाएगा तो नमक पक जाएगा यह देखिए थोड़ा सा नमक हम और डालेंगे एक चथाई टीस्पून नमक थोड़ा सा इसमें हमें फीका लग लिया था और मिल्चे वगेरा सब बिल्कुल एकदम सही है जादा ना डालें नहीं ओवर हो जाएगा थोड़ी लाइट भी रख सकते हैं आप लाइट खाते हो फ़कि कर ने हुए थोड़ा हो पकंद पका थैंडयों आपके मज़एक दो मिनťट एन च़ोड़ देंगे यह देखिए एक से दो मिनट हो गाएं पकते वे आप देख सकते हैं हमने सिलो आज पर पकने के निया छोड़ दिया था ताकि सारे मसाले राजमें के अंदर चले जाएं यह बिल्कुल तैयार हो गया है कि क्या है ज्यादा साबत होता है तो ग्रेवी में पता नहीं चलता है वो अलग अलग टेरते रहते हैं बिल्कुल खड़ें से एकदम थोड़े से नरमी जोना उबाले यह देखिए उसका मज़ा अलग होता है हमने नरभी है इसमें और हणा का साबुद भी Sóबजी दोनुटरह करें आप देख सकते हैं अच्छा लगता है इसमें गिराऑवी में पूरा मज़ा आजता प्राजमे करमें को जो साबुद्स नदके उसमें गिराऑवी में मज़ा नहीं होता कि हमारा राजमे बुर्कुर तयार हो गया आप देख सकते हैं कि अगर तरफ डाल देते हैं अगर जो आज में को बढ़ डाला तो राजमा दिखाई नहीं देगा थोड़ी से सजाने के नहीं है बस ऐसी किरिम डाल देते हैं आज में अजुना राजमा नहीं है लेकिन और देख सकते हैं यह देख सकते हैं बहुत होती है अच्छा लगे आप हमारे तरीके से ज़रूर बनाकर देखें हैं अगर चाहँ आपको हमाई यह वीडियो अच्छे लगे तो जब चुछे करना ना बोली है अगल आपको आपको नए फिर्सपी को आपके पसज़ायों और शेयर करते रहिए ताके ये और आगे तक लोगों के पास जाए और वो भी कुछ सीखें और हमें भी कुछ मिले कि हाँ जी हमें ये बनाना है ये करना है तो ये ऐसा चाहिए तो कमिन्ट करके जरूर बताईए और फिर मिलते हैं अपनी नई रेसिपी के साथ जब तक कैनी अल्ला हाफिज